हेलो एवरीवन, तो अब हम इंग्लिश पोर्शन देखेंगे UPSC EPFO को 2017 का क्वेश्चन पेपर, ठीक है। तो इसमें जो है आपको वही सिनोनिम्स, सिंटोनिम्स वगैरह मिलेंगे। तो इससे पहले हमने डिस्कस किया था 2016 का इंग्लिश का पोर्शन UPSC EPFO का, ठीक है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं पार्ट ए से। देखिए उसमें जो थे वो 10 क्वेश्चंस थे, इसमें जो है वो 20 क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो इसका पैटर्न जो है वो थोड़ा सा चेंज मिल सकता है आपको नेक्स्ट लेक्चर में, नेक्स्ट पेपर में भी। तो स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो यही कहता है कि सिनोनिम बताना है। एक सेंटेंस दिया हुआ है, उसमें बोल्ड लेटर दिया हुआ है, उसका सिनोनिम आपको बताना है। तो सेंटेंस है the fundamental character of an individual defines his entire life. तो इसमें जो है आपका फंडामेंटल जो है उसका आपको सिनोनिम बताना है, ठीक है। तो आप वैसे भी देख सकते हैं जो ऑप्शंस दिए गए हैं, क्या प्रोडक्टिव का होगा फंडामेंटल से रिलेटेड, एसेंशियल का होगा, सक्सेसफुल या इफेक्टिव। तो आ, मतलब एक नॉर्मल आदमी भी जिसको मतलब इतनी इंग्लिश नहीं आती तो वो भी इसका आंसर बता सकता है। एज एन अगर आप इसको फिट करके देखेंगे इन द एंटायर सेंटेंस, मतलब इन सबको ए बी सी डी को, तो आपको क्लियरली पता चल जाएगा। तो बना के देखिए, the productive character of an individual define his entire, नहीं। The essential character of an individual define his entire life, yes, essential fit हो रहा है। वैसे हम सी भी चेक कर लेते हैं। The successful character of an individual define his, नहीं। और फोर्थ, द इफेक्टिव करेक्टर, नहीं, कुछ भी इसमें फिट नहीं हो रहा करेक्टर की जगह पर। तो आपका यहाँ पे आ जाएगा असेंशियल, ठीक है। वन सेकेंड, यस, तो यहाँ पे आपका इसका आंसर आएगा असेंशियल, ठीक है। तो the essential character of an individual defines his entire life, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की, जिसमें अगेन आपको सिनोनिम बताना है, ठीक है। मैं एक मिनट पेन ऑन कर लेती हूँ। हाँ जी, तो यहाँ पे आपको अगेन सिनोनिम बताना है, ठीक है। किसका, she has she has the habit of using hackneyed and redundant examples from her past even while dealing with the future generation. तो आपको इन सब में से बताना है कि इसका हैकनेक्ट का क्या आंसर होगा। उससे पहले मान लीजिए आपको इस इन सबको फिट करने के बाद भी समझ नहीं आ रहा, उससे पहले आपको कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनका मतलब आपको ना पता होना चाहिए, ठीक है। तो हैकनेक्ट का जो मतलब हिंदी में मतलब आपको पता होना चाहिए, तो हिंदी में इसका मतलब होता है साधारण, ठीक है, नॉर्मल, ठीक है। तो और इन सब में से भी अगर आप देखें, क्या इनडिफरेंट का मतलब होता है सिंपल? नहीं। इमेजिनेटिव का मतलब होता है सिंपल या साधारण सा? नहीं। क्लीच्ड, क्लीच्ड का मतलब वैसे आपको बता देती हूँ हिंदी में मतलब होता है घिसा हुआ होना, ठीक है, मतलब वही पुराना नॉर्मल सा, है ना। तो यही जो सी पार्ट है वही हैकनेक्ट का होगा। अब इसको जो है वो फिट करके देखिए। She has the habit of using cliched and redundant example from her past even while dealing with the future generation. तो इन दोनों का मतलब जो है वो साधारण घिसा हुआ सा ही है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा क्लीच्ड, ठीक है। एंड अदरवाइज आपके जो तीन पॉइंट्स हैं ए बी एंड डी वो इनको मैच नहीं कर रहे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, which one of the following is synonym. दे, देखिए अगेन इन्होंने सिनोनिम ही पूछा है, ठीक है, मतलब इसका सेम मीनिंग बताना है जो बोल्ड लेटर्स में लिखा हुआ है। She is an immaculate soul whose presence makes all the difference, ठीक है। तो इमैक्यूलेट का आपको मतलब बताना है। तो इमैक्यूलेट का मतलब आपको हिंदी में पता होगा तो आप इजीली बता सकेंगे कि इन चारों में से कौन सा ऑप्शन है। तो इमैक्यूलेट का मतलब होता है क्लीन, मतलब कोई दाग ना लगा हुआ, बेदाग। और इसमें से भी अगर आप देखें तो स्पॉटलेस का मतलब सीधा सीधा आपको पता होता है कि कोई स्पॉट नहीं है, बेदाग है, तो इमैक्यूलेट का आंसर यही हो जाएगा। वहीं पे आपको पता है एक्साइटेड नहीं, एक्साइटेड का कोई मतलब नहीं होता, स्पॉटलेस है ना, मतलब बेदाग। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी का भी कोई मतलब नहीं होता, अनपैरेलल्ड का भी कोई मतलब नहीं होता। तो अगर आपको हिंदी में इसका मतलब पता है इमैक्यूलेट का, तो आप क्लियरली बता सकते हैं इसका आंसर ए है, स्पॉटलेस, ठीक है। तो इमैक्यूलेट का आपके पास स्पॉटलेस आ गया आंसर ए पॉइंट। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है, which one of the following is the antonym. यहाँ पे देखिए एंटोनिम पूछा है अब इन्होंने, ठीक है, उल्टा मतलब मतलब अपोजिट वर्ड बताना है। There is a great deal of enmity. Enmity क्या होता है? शत्रुता, ठीक है। अब आपने विलोम शब्द हिंदी में भी किए होंगे, ठीक है, तो उसमें से भी आप जैसे शत्रु अशत्रु है ना, तो सिंपली इसका मतलब एमिटी ही होगा, ठीक है, जो फ्रेंड लाइक होगा, मेल जोल भी बनाने वाला होगा, और एनिमिटी शत्रुता, तो अपोजिट पूछा था तो यही इसका आंसर है ए। वैसे दूसरे भी देखिए, कोऑपरेशन का मतलब तो वही होता है कि मतलब कोऑपरेट करना, डिस्प्यूट नहीं, ये भी नहीं बनेगा, और हॉस्टिलिटी भी नहीं बनेगा, तो इसका एमिटी ही आंसर होगा, ठीक है। तो एकदम एक बार दोबारा से देख लेते हैं। तो फर्स्ट में हमारे पास फंडामेंटल का आया था असेंशियल, ठीक है, हमने पुट करके देखा था उसमें सेंटेंस में, और हैकनेक्ट का मतलब हमने देखा था साधारण होता है, और क्लीच्ड क्लीच्ड का मतलब भी साधारण सा घिसा हुआ सही होता है, तो वो मैच करा था, सिनोनिम पूछा था। इमेक्यूलेट का मतलब होता है क्लीन, एकदम से कोई भी दाग ना लगा हो, तो उसका जो सिनोनिम होगा स्पॉटलेस होगा, और एनिमिटी का मतलब शत्रुता होता है, एंटोनिम पूछा था तो मेल जोल वाला, फ्रेंडशिप वाला, तो एमिटी होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देख लेते हैं, which one of the following is the antonym. दोबारा से उन्होंने अपोजिट वर्ड पूछा है, किसका पूछा है? रिलक्टेंट का पूछा है। She was the reluctant to sell her car. तो रिलक्टेंट क्या होगा? मतलब ईगरनेस दिखाना कि वो इच्छुक है, ठीक है। तो ईगर का मतलब होता है इच्छुक है, ठीक है, और इस, इसने पूछा है कि एंटोनिम उल्टा बताना, इच्छुक नहीं है, रिलक्टेंट का मतलब होगा कि नहीं, मतलब अनिच्छुक, आप विलोम शब्द में ऐसे ही होता है, ठीक है, अपोजिट वर्ड में ऐसे ही होता है। तो रिलक्टेंट होता है कि वो इच्छुक नहीं है, और ईगर का आपको पता है कि वो इच्छुक है। तो she was reluctant to sell her car, मतलब वो अपनी कार को बेचना नहीं चाहती, और अगर बेचना चाहती है she was eager to sell her car, ठीक है। I think आपको समझ में आ गया होगा। और सिक्स्थ क्वेश्चन भी देख लेते हैं, साथ ही साथ में इन्होंने एंटोनिम ही पूछा है, अगेन, अ, विलोम शब्द, ठीक है, opposite word. I can not comply with the queer regulations of your land. तो क्वीर क्या होता है, विचित्र, मतलब विचित्र से रेगुलेशंस, ठीक है। तो उसमें आपको strange, nimble, everyday and customary में से कौन सा अपोजिट वर्ड है, तो कस्टमरी जो है वो आपका अपोजिट वर्ड होगा यहाँ पे, ठीक। अब नेक्स्ट पे चलते हैं एट्थ क्वेश्चन पे। तो वो कहता है कि आपको इसमें से एरर, अ, फाइंड करना है, ठीक है। Which one of the following parts of the sentence, जो एक सेंटेंस दिया है, after lot of argument I brought him forward to my point of view, इसमें से आपको एरर बताना है। तो आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं। After lot of argument I brought him for, uh, forward to my point of view, तो इसमें से एरर आपको क्या मिलेगा। I think हमने सेवन्थ क्वेश्चन छोड़ दिया ना, चलो कोई बात नहीं। तो इसमें से आप, आप देख लीजिए पहले, after lot of argument I brought him forward to my point of view, तो इसमें आपको, अ, जो मतलब एरर है वो इस वाले पार्ट में मिलेगा, I brought him forward. देखिए अब इसको बना के देखिए, आफ्टर लॉट ऑफ आर्ग्यूमेंट, हमने काफ़ी देर की आर्मी, काफ़ी देर की आर्ग्यूमेंट के बाद आई ब्रॉट हिम फॉरवर्ड, मतलब आप देखिए इसमें कोई, अ, इसमें कोई आपको, अ, पास्ट का वर्ड दिखाई दे रहा है, पास्ट तो नहीं है ना, प्रेजेंट की है। आफ्टर लॉट ऑफ आर्ग्यूमेंट, उन्होंने काफ़ी देर आर्ग्यूमेंट की है ना, आई ब्रोट, यहाँ पे इन्होंने पास्ट में ले गई, तो यहाँ पे ये गड़बड़ है क्योंकि नेक्स्ट लाइन में वो कह रहा है to my point of view, तो ये भी थोड़ा सा प्रेजेंट में साउंड हो रहा है, तो I think इसका राइट आंसर होगा बी, ठीक है, आई ब्रोट हिम फॉरवर्ड, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नाइन देख लेते हैं, फिर सेवन देखेंगे। Which one of the following parts of the sentences में भी आपको एरर ही बताना है। Don't ask him how he, uh, is because if he starts talking about his health you will never get off from him, he has an error. तो, अ, यहाँ पे एरर आपको फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे देख लेते हैं, don't ask him how he is because, तो ये प्रेजेंट में चल रहा है। If he starts talking about his health you will never, मतलब थोड़ा सा, अ, जो है वो मतलब कॉन्टीन्यूस में चल रहा है, प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस में, और फिर his health will never get off, मतलब गेट ऑफ किसमें चला गया, get, get off from him. I think this is the correct, uh, option for this question, because यहाँ पे आपके पास जैसे मतलब पहले प्रेजेंट में चल रहा था एंड प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस में चल रहा था एंड then future की बात चल रही थी, तो गेट ऑफ फ्रॉम हिम नहीं आएगा, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर होगा। तो सेवन्थ क्वेश्चन देख लेते हैं, which one of the following parts of the sentence as you know that the ignorant are easily duped has an error. Again error की बात की गई है, तो यहाँ पे as you know that the ignorant are easily duped, तो यहाँ पे देखिए that the ignorant, that an ignorant नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो I think यहाँ पे बी आपका एरर होगा, ठीक है। उसके बाद टेंथ क्वेश्चन देख लेते हैं, which one of the following can be use as a substitute, मतलब अब आपको सब्सटीट्यूट बताना है, ठीक है। मैंने जो, आ, पुरानी वीडियो, मतलब कल वाली वीडियो बनाई थी 2016 वाली, उसमें मैंने एक, आ, जो है लिंक ऐड किया था इंग्लिश वीडियो वाला, उसमें से ये क्वेश्चन आया हुआ है। मैं आज वाली वीडियो के साथ भी वो वाला लिंक ऐड कर दूंगी जो मैंने इंग्लिश के पढ़ाए हुए हैं, उसमें से ही ये क्वेश्चन बन के आया है, ठीक है। Which one of the following words can be use to substitute for the phrase a nursery where children of working parents are cared for while their parents are at work. जब पेरेंट्स वर्क पे होते हैं तो पीछे से बच्चे कहाँ पे पलते हैं, उनके क्रेच में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्रेच है। तो ये वाला वो जो वीडियो आप देखेंगे उसमें क्लियरली आपको ये समझाया हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11 देख लेते हैं, which one of the following words can be use, substitute ही बताना है आपको, that which can not be taken by force, जो, जो फोर्सफुली ना लिया जाए, ठीक है, ईजिली दे दिया जाए, that which can not be taken by force, force के द्वारा ना लिया, तो इम्पॉसिबल नहीं होगा, इम्प्रोबेबल नहीं होगा, इम्प्रेसेबल नहीं होगा, इम्प्रेग्नेबल। तो इम्प्रेग्नेबल का मतलब होता है कि कोई चीज़ फोर्सफुली नहीं ली गई, ठीक है। तो आप वो वन वर्ड सब्सटीट्यूशन ज़रूर करिएगा, उसमें मैंने बहुत सारे वन वर्ड सब्सटीट्यूशंस पढ़ाए हुए हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, अ, इम्प्रेग्नेबल, ठीक है। उसके बाद question number 12, which one of the following is the appropriate, uh, question tag in the sentence take a seat dash, फिर क्वेश्चन मार्क, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, अ, अच्छा बना के देखिए, take a seat, uh, comma shall you, नहीं, शेल नहीं आएगा। देखिए एक बात ध्यान रखिएगा कि शेल का प्रयोग बहुत कम होता है, very rare, very rare use होता है शेल, ठीक है, तो ये नहीं आएगा, ठीक है। वैसे will use करते हैं ज़्यादातर, ठीक है। उसके बाद take a seat, can't you, नहीं कांट, अभी आप देखिए कांट, देखिए ये बात ध्यान रखिएगा कि मैंने ऐसे क्वेश्चंस देखे हैं, इनमें एक तो नेगेटिव ज़्यादा यूज़ होता है, तो आंसर इन दोनों में से ही होगा, ठीक है। इसको समझने के लिए, ठीक है, तो ये याद रखिएगा आंसर हमेशा, मैंने और भी क्वेश्चन अभी आपको करवाऊंगी तो इसमें कांट में ही होगा, कांट वोंट, ठीक है। तो would you take a seat, would you नहीं, तो यहाँ पे आप देखिए तो बी और सी में से होना चाहिए, तो आपको दोनों लगा के देखिए, take a seat can't you, can't you तो बन ही नहीं रहा, और take a seat won't you, yes C आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा। Question number thirteen, which one of the following is the appropriate question tag in the sentence, वही आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। Any one can make mistakes और फिर डैश, और मैंने आपको पहले बताया कि इसमें जो है आपका नेगेटिव में बनता है आंसर, ठीक है, ये याद रखिएगा। तो अगर नेगेटिव देखें तो इसमें से और इसमें से ही बनेगा, शेल मैंने आपको बोला इतना ज़्यादा यूज़ नहीं होता और is it तो नहीं होगा, ठीक है। तो अब बना के देखिए, any one can make mistake isn't it, और या फिर कांट दे, ठीक है। Any one can make mistakes, अब मिस्टेक्स क्या ज़्यादा नहीं आ गया तो इजेंट it का नहीं बन रहा, can't they, can't they is the right answer. उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख लेते हैं। इसमें आपको कह रहा है which one of the following phrasal verbs may be used in the blank space in the sentence. एक सेंटेंस में दिया हुआ है ब्लैंक स्पेस और उसका आपको फ्रेजल वर्ब बनाना है। He is fond of art and seems dash suited to be an artist. तो इसका क्या होगा, आपको सूटेड का बताना है, fit out, bring out, cut out, suit out, ठीक है। He is fond of art and seems fit out, he is fond of art and seems bring out to an artist, he is fond of art and seems cut out to an artist, yes cut out is the right answer. उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, इसमें भी आपको फ्रेजल वर्ब बतानी है। We were happy in the beginning but now all the troubles have appeared. Appeared का आपको फ्रेजल वर्ब यहाँ पे फिल करना है। तो इसका क्या बनेगा आपके पास, अ, बना के देख लेते हैं। We were happy in the beginning but now all the troubles have cropped up, मतलब क्रॉप्ड अप हो चुकी हैं, ठीक है। तो अपीयर्ड का क्रॉप्ड अप फ्रेजल वर्ब है, ठीक है। तो question number sixteen, which one of the following phrasal verbs may be used in the, वही बताना है आपको। No one knows how it all dash happened, तो हैपेंड का आपको बताना है come across, come about, come into, come forward. तो बना के देखिए, no one knows how it all come across नहीं, No one knows how it all came about, कि कैसे ये सब कुछ हो गया, ठीक है, मतलब कोई कुछ नहीं जानता कि कैसे ये सब कुछ आया, ठीक है। तो इसका B is the right answer. Question number 17 देख लेते हैं, इसमें भी आपको फ्रेजल वर्ब बतानी है, ब्लैंक में फिल करना है। I have to dash, uh, finish दिया हुआ है यहाँ पे, this work before I leave tomorrow morning. तो इसका आपको क्या बनेगा कि उसने काम को फिनिश करना है, फिनिश करने का क्या क्लियर अप बनेगा, क्लीन अप बनेगा, फिनिश अप बनेगा। तो देखिए जो यहाँ पे दिया होता है ना वो तो कभी नहीं आता, ये तो ध्यान रखिएगा। जैसे कि मैं ऊपर भी आपको एक क्वेश्चन में, एक क्वेश्चन में और भी आया था, एक मिनट कहाँ पे आया था कि मतलब सेम जो होते हैं वो तो कभी भी नहीं होते, ठीक है। हाँ यहाँ पे जैसे देखिए ये सूटेड था तो यहाँ पे ये सूटेड आउट, ये वाला तो कभी ना लगा के आ जाना, कहीं ये वाला लगा के आ जाओ, ठीक है। अब वैसा ही आप यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे फिनिश अप तो बिल्कुल भी नहीं लगा के आना, ठीक है, फिनिश अप तो फिर उनको फ्रेजल वर्ब बनाने की क्या ज़रूरत, तो क्लीन अप भी नहीं होगा, क्लीन करके थोड़ा ना उसने अपना काम जाना है, क्लियर अप उसने अपना काम ख़त्म करके जाना है, ठीक है, कल की मॉर्निंग, अ, से पहले, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसका 18 क्वेश्चन में वो कह रहा है which one of the following preposition में भी यूज, प्रेपोजिशन बतानी है आपको कि यहाँ पे क्या आएगी। अ, तो he lived a hand dash mouth existence surviving on just a few rupees a week. तो he lived a mouth, he lived a hand in mouth नहीं, to mouth, yes to mouth जो है, टू माउथ एग्जिस्टेंस, यस यही आपकी, अ, प्रेपोजिशन बनेगी यहाँ पे। उसके बाद, अ, 19 क्वेश्चन कहता है which one of the following can be used as the substitute. यहाँ पे सब्सटीट्यूट बताना है आपको, एक सेंटेंस दिया हुआ है उसका क्या बनेगा, ठीक है, जो, अ, बोल्ड लेटर्स में लिखा हुआ है उसका बताना है। तो there is no meaning to cry over the spilt milk since the matter is over. तो इसका क्या बनेगा, इन्होंने चार वो दे रखे हैं, no use to worrying about, no use to spilling now, no use of celebration, no use of asking for. तो इसका देखिए there is no meaning to, uh, no use of worrying about, yes worrying about यही मेरे को जच रहा है। और देख लेते हैं there is no meaning to no use of spilling now, now नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि सिंस आ, सिंस आ गया मतलब पहले का काम चल रहा है, ठीक है। और उसके बाद there is no meaning to no use of celebration, celebration का तो कोई मतलब ही नहीं चल रहा, तो वरिंग अबाउट होगा क्योंकि क्राई ओवर क्राई से वरी रिलेटेड है, ठीक है, तो A is the right answer. उसके बाद which one of the following can be use as a substitute ही बताना है।
ट्वेंटियथ में। तो इसका क्या मतलब होगा? Serving the sufferers is true yeoman's service. तो येमन सर्विस के लिए सब्सटीट्यूट क्या यूज़ होगा? A risky job, amusing job, an excellent work and unwanted job. तो इसका राइट आंसर होगा कि वो एक्सीलेंट वर्क कर रहा है, ठीक है। तो वन वर्ड सब्सटीट्यूशन जो है वो आपको लर्न करने पड़ेंगे, ऐसे आप तुक्के नहीं मार सकते कि इसका ये होगा ये होगा। हाँ, कई जगह पर चल जाते हैं तुक्के, बट मैं आपको वन वर्ड सब्सटीट्यूशन और भी करवाऊंगी। वैसे मैंने इंग्लिश पोर्शन में वो करवा रखे हैं, तो उसका जो पहली जो वीडियो है उसका मैंने लिंक आपको पिछली वीडियो में दे दिया था, ठीक है, और दूसरी की भी मैं आपको इस वीडियो के साथ अटैच कर दूंगी। Till then good bye and have a nice day. Thank you.